देश में लगतार पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं और बढ़ते दामों की वज़े से एक आम आदमी की जो चिंताएं हैं वो भी बढ़ रही हैं और ऐसे में लोग दूसरा कोई उपाय ढूनने में लगे हुए हैं कि शायद एक दूसरा आप्शन उन्हें मिले जिससे वो कम पैसो में ज्यादा अच्छे से अपनी गाड़ी जो है वो चला पाएं तो एक दूसरा आप्शन जो काफी वक्त से भारत में है लेकिन अब पेट्रोल डीजल के बढ़ते हुए दामों की वज़े से वो ज्यादा आगे हो रहा है यानि कि कह सकते हैं उसको ज्यादा बढ़ावा मिल रहा है वो है इलक्ट्रिक वेहिकल का आप्शन इस वक्त हम ऐस इसे ही दिली में पार्लिमेंट के पास रफी मार्क पर इस तरह से बूद बना हुआ है ये वो पॉइंट है चार्जिंग पॉइंट इलक्ट्रिक वेहिकल का चार्जिंग पॉइंट है इस तरह से आप देखे किस तरह से यहाँ पर कई सारे पॉइंट्स बने हुए हैं ये तकरीबन पाच पॉइंट्स हैं, गाड़ियां यहां आती हैं, EV वेहिकल्स यानिक इलेक्ट्रिकल वेहिकल्स आप देख सकते हैं, इस वक्त भी कैमरे में एक गाड़ी जो है वो खड़ी हुई है, यह इलेक्ट्रिक वेहिकल्स है और इसको चार्ज करने के लिए यहां पर जि और चार्जिंग पॉइंट पर आपने लगाया इस वेहिकल को, तो कैसे है चलने में, क्या रिव्यूज हैं? सवा दोस्तों के आसपास, सवा दोस्तों के आसपास, मुझे यह बताईए कि इस तरह के चार्जिंग पॉइंट्स दिल्ली और NCR में अभी बहुत जादा नहीं है, कम हैं, फिर भी दिल्ली और NCR के हिसाप से गाड़ी कैसी है? बढ़िया है, बढ़ावा दिया जा रहा है चार्जिंग पॉइंटों को, काफी जगे लगे हुए हैं, चार्जर ओर भी यहां से अलग भी हैं, आई एन ने हैं, लोधी गारड़न है, दुवारी का सेक्टर बारे है, नोएडा में हैं, गुडगामा में हैं, NCR में काफी ब इलक्रिक वहिकल को चार्ज करने के पॉइंट जो हैं, लगे हुए हैं, एक चीज आपको यहां पर हम समझा देते हैं, यह पूरा रूट मैप है, आप का किस तरह से आपको इस मैप को देखना है, और उसके बाद आप इसको गारी को चार्ज कर सकते हैं, सबसे पहले चीज यह है कि यहां पर स्कैनर दिया हुआ है, सबसे पहले आप उसको स्कैन करिए, जिसमें सारी डीटेल्स जो हैं, वो आ जाएंगी और उसमें आपको बता दिया जाएगा कि किती बिजली जो है, वो इसका पेमिंट कर सकते हैं, जिसके बाद आप अपनी गारी को चार्ज कर सक कि इस तरह से निकालते हैं और पेट्रोल भराये जाता है, तो इसी तरह से चार्जिंग जो है, वो भी की जाती है गाडियों में और यहां पर सेल्फ सर्विस होती है, आप आईए अपनी गारी को चार्ज पर लगाईए और तकरीबन डेल घंटे में यह गारी जो है होती है, यहां पर चलती है, यहां पर एक शक्स और है, उनसे भी बात करते हैं, थोड़ा को चलाने में तो अच्छी है, कोई दिक्क्त नहीं है, और वैसे भी, कोई मेहगी भी नहीं है, पेट्रोल डीजल के पैसे नहीं ने देखते हूई, तो यह इलेक्ट्रिक वी का पेट्रोल डीजल के दामो को देखते हुए इलेक्ट्रिक वेहिकल जो है वो बहतर बता रहे हैं लोग क्योंकि जाहिर सी बात है जो लोग काफी वक्त से इस गाड़ी को चला रहे हैं उनका एक्सपीरियंस अच्छा है हलाकि अभी बहुत जादा बढ़ावा पूरे देश में इस चीज़ को नहीं मिला है कास तोर से जो बड़े शेहर हैं कास तोर से राइधानी के अगर बात करें तो महाँ पर जरूर बढ़ावा मिला है चार्जिंग पॉइंट्स बन गए हैं जिसकी वज़े से इन गाड़ियो को अब धीरे धीरे करके बढ़ावा मिल रहा पेट्रोल डीजल के बढ़ते हुए दामों की वज़े से देखा जा रहा है कि लोग अब इलक्रिक वहिकल की तरफ ज्यादा शिफ्ट हो रहे हैं कैमरा परसा निकल रस्तोगी के साथ मदीहा का नेवीप नियूस दिली